हेलो स्टूडेंट्स, bubble sort क्या होता है और उसमें कैसे सॉर्टिंग की जाती है किसी भी लिस्ट ऑफ नंबर्स की, उसका बेसिक कॉन्सेप्ट हम लोग पिछले वीडियो लेक्चर में पढ़ चुके हैं। आज उसको हम एक न्यूमेरिकल एग्जांपल लेके समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, now we start with bubble sort. मान लीजिए आपके पास से कोई लिस्ट ऑफ नंबर्स दिया हुआ है और उसको हमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में उसकी सॉर्टिंग करनी है। ठीक है, सो फॉर एग्जांपल हमने ले लिया कि मान लीजिए कोई array ए है हमारे पास, if there is any array A और उसमें जो नंबर स्टोर्ड है वो नंबर स्टोर्ड है से thirty two, fifty one, twenty seven, eighty five, sixty six, twenty three और थर्टीन एंड फिफ्टी सेवन। ये कोई array है जिसमें ये नंबर स्टोर्ड है और हमें क्या करना है, हमें इसको इंक्रीजिंग ऑर्डर में इसकी सॉर्टिंग करनी है। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम अप्लाई करते हैं bubble sort. तो अप्लाई bubble sort, तो bubble sort हम अप्लाई करेंगे तो इसमें क्या होगा कि जैसे पिछले लेक्चर में हमने आपको बताया था कि इसको पास वन पास टू इस तरह बोलते हैं। तो मान लीजिए पास वन में क्या होगा, पास वन में ये होगा कि we will have the following comparison. मतलब पास वन में हम सबसे पहले क्या करेंगे, थर्टी टू और फिफ्टी वन को कंपेयर करेंगे। ठीक है, और हम देखेंगे कि since thirty two is less than fifty one तो क्या होगा कि इसमें लिस्ट में कोई चीज नहीं होगा, तो the list is not altered. ठीक, उसके बाद नेक्स्ट हम लेंगे तो नेक्स्ट में क्या होगा कि फिफ्टी वन और ट्वेंटी सेवन को लेंगे हम। तो यहाँ पे चाहे आप ये लिख सकते हैं सिंस, यहाँ पे क्या होगा कि fifty one is greater than twenty seven. ठीक है, तो क्या होगा कि इंटरचेंज फिफ्टी वन एंड ट्वेंटी सेवन, तो फिफ्टी वन और ट्वेंटी सेवन को इंटरचेंज करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा इंटरचेंज फिफ्टी वन एंड ट्वेंटी सेवन, यानी लिस्ट अब हमारे पास हो जाएगी थर्टी टू, उसके बाद हो जाएगा ट्वेंटी सेवन फिर 51, और फिर उसके बाद जैसे लिस्ट थी वैसे ही हमारी 85, 66, 23, 13 और 57, ये ऐसे ही रहेगा। यानी ये दोनों जो है ये आपस में इंटरचेंज कर गए, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, फिर हम कंपेयर करेंगे किसको, अब हम कंपेयर करेंगे 51 और 85 को। तो अब हम कंपेयर, तो फिर हम देखेंगे सिंस 51 इज लेस देन 85, तो क्या होगा कि द लिस्ट इज नॉट एल्टर्ड, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फिर हम 85 और 66 को कंपेयर करेंगे। तो जब हम देखेंगे यहाँ पे कि सिंस 85 इज ग्रेटर देन 66, तो क्या होगा, फिर ये दोनों आपस में इंटरचेंज करेंगे। तो जब इंटरचेंज करेंगे तो अब हमारे पास जो लिस्ट आएगी वो हो जाएगा 32, फिर 27, 51, उसके बाद हो जाएगा 66, फिर 85, फिर 23, 13 और 57। इसका मतलब ये जो 66 और 85 है ये आपस में इंटरचेंज कर गए। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में अब कंपेयर होगा आपका 85 और 23। तो हम देखेंगे सिंस 85 इज ग्रेटर देन 23, तो क्या होगा, फिर इंटरचेंज होगा। फिर हमने लिखा यहाँ पे इंटरचेंज, ठीक। तो अब 85 और 23 इंटरचेंज हो जाएंगे तो ये आएगा 32, 27, 51, 66, यहाँ आ जाएगा 23, फिर 85, फिर 13, फिर 57। यानी ये 23 और 85 ये आपस में इंटरचेंज कर गए। उसके बाद नेक्स्ट कंपेरिजन करेंगे हम 85 और 13 का। तो नेक्स्ट कंपेरिजन में फिर हम देखेंगे सिंस 85 इज ग्रेटर देन 13, फिर क्या होगा, इंटरचेंज होगा, इंटरचेंज। अब जो हमारे पास लिस्ट आएगी वो 32, 27, 51, 66, 23 और ये 13 और 85 आपस में इंटरचेंज कर गए ये, ठीक, और रह गया 57। क्लियर, यहाँ तक आ गए। उसके बाद नेक्स्ट कंपेरिजन हम करेंगे।
नेक्स्ट कंपेरिजन हमने किया तो हमने देखा since 85 is greater than 57, फिर क्या होगा, फिर इंटरचेंज होगा। तो फिर जब आप इंटरचेंज करेंगे तो यहाँ पे ये पहला पास कंप्लीट होने पे जो आपका लिस्ट रहेगी वो रहेगी 32, फिर 27, 32 के बाद ये आ गया 27, 51, 66, 23, 13, 57 और 85, यानी ये 57 और 85 आपस में इंटरचेंज होके यहाँ पे आ गए। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि जो लार्जेस्ट एलिमेंट है, यानी यहाँ पे पास वन जो है एंड हो गया, तो at the end of this first pass the largest number 85 has moved to the last position. However the rest of the numbers are not sorted even though some of them have changed their position. तो अब क्या होगा कि यहाँ पे जो, यहाँ पे फर्स्ट पास जो है वो एंड हो गया, फर्स्ट पास कंप्लीटेड। अब फर्स्ट पास कंप्लीटेड हम देख रहे हैं कि लार्जेस्ट एलिमेंट तो हमारा यहाँ पे आ गया, लेकिन अभी भी ये जो नंबर्स हैं इनमें से कुछ ने अपनी पोजीशन चेंज की है, लेकिन अभी भी ये लिस्ट जो है सॉर्टेड नहीं है। अब क्या करेंगे, फिर इसी तरह हम पास टू करेंगे, ठीक है। अब पास टू को हम और शॉर्ट में लिखते हैं ताकि जल्दी ये कंप्लीट हो जाए, अननेसेसरी टाइम ना वेस्ट हो। तो for the remainder of the passes we show only the interchanges. अब इसमें केवल हम जहाँ जहाँ इंटरचेंज होगा वो हम आपको शो करते हैं। तो ये जो आया है आपका क्या, 27 और 32। अब इसमें जहाँ जहाँ चेंज होगा हम उसको मार्क कर दे रहे हैं। तो ये पहले इसमें आ जाएगा 27, 32, फिर हो गया आपका 51, 66, 23, 13, 57, और लास्ट एलिमेंट इसमें 85 जैसे था वो ऐसे ही रहेगा, ठीक। यानी ये दोनों अपनी वैल्यू, अपनी पोजीशन चेंज कर गए, ठीक। फिर नेक्स्ट कंपेरिजन में क्या होगा, इसको आप ऐसे लिखिए 27, 32, 51, फिर ये 66 और 23 ये आपस में चेंज कर जाएंगे तो ये हो जाएगा 23, ये हो जाएगा 66, ये आपस में चेंज कर गए और फिर ये हो गया 13, 57 और 85, ठीक है। फिर नेक्स्ट आप लेंगे तो 27, 32, 51, 23 और 23 के बाद हो गया आपका 13 और 60, फिर ये आपस में चेंज कर जाएंगे तो 13 और 66, ये दोनों अपनी वैल्यू अपनी पोजीशन चेंज कर दिए। ये हो गया आपका 57 और 85, ठीक। फिर नेक्स्ट उसमें 27, 32, 51, 23, फिर 13 और फिर ये आ गया 57, 66, 85, ठीक। ये दोनों अपनी पोजीशन आपस में चेंज कर गए। तो पास टू यहाँ पे कंप्लीट हो गया, तो जो लार्जेस्ट एलिमेंट है देखिए 66, वो भी एक्सट्रीम राइट पे पहुंच गया, ठीक। अब इसके बाद फिर ऐसे ही पास थ्री में जब आप करेंगे, पास थ्री में तो क्या होगा, 27, 32, फिर अब 32 और 51, ठीक है, ठीक है, 27, 33 और इसके बाद जब आप चलेंगे तो 23 और 51, तो यहाँ पे आ जाएगा 23 और 51 यहाँ पे, ठीक है, 27, 32 यहीं रहेगा, ये आपस में चेंज करेंगे पोजीशन, ये और ये, ठीक। फिर आपका 13, 57, 66 और 85, ये ऐसे रहेगा। नेक्स्ट कंपेरिजन आगे स्टार्ट करेंगे तो ये आ जाएगा 27, 32, 23 और ये दोनों आपस में चेंज करेंगे तो आ जाएगा 13 और 51, फिर 57, 66, 85, ये आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे आपका सेकंड पास कंप्लीट, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका सेकंड पास कंप्लीट हो गया, यहाँ पे आपका थर्ड पास कंप्लीट हो गया। फिर आप आ जाइए नेक्स्ट, फिर से कंपेरिजन स्टार्ट होगा पास फोर में। पास फोर में क्या आ जाएगा, 27 और ये आपस में कंपेयर करके 23 यहाँ आ जाएगा, 32 यहाँ चला जाएगा ऐसे, और फिर 13, 51, 23, 33, 32, 13, 51, 57, 66, 85, ये हो गया। फिर ये हो जाएगा 27, 23, ये हो गया 13, इसने अपनी पोजीशन चेंज की और 32 पहुंच गया यहाँ पे। जो जो पोजीशन चेंज किया है हम केवल उसको उसको मार करके आपको <coughs> सॉरी दिखा रहा है। ये आ गया 85, यहाँ पे क्या होगा, पास फोर्थ भी कंप्लीट हो जाएगा, क्लियर। अब उसके बाद आप आ जाइए नेक्स्ट पास फाइव में, तो पास फाइव में क्या होगा, यहाँ पे हम लिखेंगे।
पास फाइव, तो पास फाइव भी हो गया ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी सेवन, ठीक है। तो ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी सेवन ये आपस में पोजीशन चेंज कर लेंगे, ये हो गया। बाकी सारे elements thirteen, thirty three, fifty one, fifty seven, sixty six और एट्टी फाइव, ये ऐसे ही रहेगा। फिर नेक्स्ट में ट्वेंटी थ्री और ट्वेंटी सेवन और थर्टीन में थर्टीन यहाँ आ जाएगा और ट्वेंटी सेवन यहाँ चला जाएगा, ठीक। फिर thirty three, fifty one, fifty seven, sixty six और एट्टी फाइव, यहाँ पे आपका पास फिफ्थ भी कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब उसके बाद पास सिक्स में आप आ जाइए, पास सिक्स, यहाँ पे क्या होगा, ट्वेंटी थ्री और थर्टीन आपस में कंपेयर करेंगे तो ये हो जाएगा थर्टीन, फिर आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, फिर आ जाएगा twenty seven, thirty three, fifty one, fifty seven, sixty six और एट्टी फाइव। यहाँ पे देखिए ये पास सिक्स कंप्लीट भी हो गया और इसके बाद क्या होगा कि कोई इंटरचेंज की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। देखिए इंक्रीजिंग ऑर्डर में thirteen, twenty three, twenty seven, thirty three, fifty one, fifty seven, sixty six, eighty five, ये आपका फाइनली जो है सॉर्टेड लिस्ट आ गई, ठीक। अब इसका मतलब एक तरह से आप पास सेवन में भी आप चेक कर लीजिए तो आप यहाँ पे देखेंगे कि finally A one is compared with, finally A one is compared with A two, यानी पहला एलिमेंट को कंपेयर किया दूसरे से और हमने देखा since thirteen is less than twenty three, अब इसको no interchange take place, no interchange takes place. इसका मतलब कि since the list has eight elements, initial list हमारे पास कितनी, तीन, तीन, छः, तो आठ एलिमेंट है। तो since the list has eight elements it is sorted after the seventh pass, ठीक है। हालाँकि आप ये देखिए हमने सेवेंथ पास लिया है, हालाँकि लिस्ट जो है कायदे से तो यहीं पे कंप्लीट हो गई थी, ठीक है। However the list was actually sorted after the sixth pass. The this condition is discussed at the later stages of this topic कि एक पास और चेक करना क्यों ज़रूरी था। तो हमारा जो लिस्ट है वो तो सॉर्टेड हो गया छः पास के बाद भी, लेकिन हम एक पास और लेते हैं। क्यों लेते हैं इसको आगे आने वाले लेक्चर्स में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसका मतलब कि लिस्ट ऑफ आठ एलिमेंट की जो लिस्ट है वो एट माइनस वन मतलब सेवन पास में वो हमारी सॉर्टेड फॉर्म में हमको रिजल्ट मिल गया। तो यही मेथड होता है बबल सॉर्टिंग का। इसी तरह से आप किसी भी एरे को सॉर्ट कर सकते हैं इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। और इसी को करने के लिए जो एल्गोरिथम है और उसकी जो कॉम्प्लेक्सिटी है उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो आई होप कि आपको ये कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो गया होगा। कहीं डाउट्स या कन्फ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके पूछिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.